यहां वनकुन तयार है फेडो के लिए मैं बता नहीं सकती उस वक्त कितने खुश थी जब साई ने कहा कि हम सारे बच्चे यहां आकर वन भोज करेंगे उसी के बाद यह योजना सूजी कि अपने गुड़ा गुरिया की शादी के लिए इससे बहतर कुई जगा हो ही नहीं सकती लेकर ताई अब तक आय क्यों नहीं शादी में खाली हाथ थोड़ी ही आता क्या ते क्या है तुम लोगों ने पहले गुड़ा गुड़िया की शादी फिर बन भोज अच्छा साय आप ये बताईए अप लड़की वालों की तरफ से है या लड़के वालों की दोनों की तरफ से मैं बारातियों का स्वागत भी करूंगा और डोली भी उठाऊंगा हाँ साय तो हम सबके है पहले दुला दुलन से मिलवाओ तो मुझे है अरे वाँ दुलन तो बहुत सुन्दर है लेकिन ये सिर्फ सुन्दर ही है या इसमें कुछ गुण भी हैं गुण ये तो अमने सोचा ही नहीं तो आप सोचो सोच लिया साय लड़का बैरिस्टर है वही जो दादा जी मुझे बानाना चाहते है लड़का बुंबई से पढ़कर आया है अच्छे काशी कमाई भी है और कोई बुरी आदत नहीं है और संसकारी भी है अच्छा और लड़की मतलब गुडिया के गुणी आपने लड़कों से पूछा तब तक हमें सोचने का भी समय मिल गया हमारी गुडिया बहुत गुणी है सुशील है घर पे सारे काम करती है तपका ख्यार रखती है और पूरा घर अकेले संभालती है और शिक्षा कहां तक पड़ी है ये पाच शाला जाती थी लेकिन जब से शादी तय हुई है घर से निकलना बंद तो पढ़ाई भी बंद लेकिन लड़की वाले सादी काम आते है इसे अच्छा और उम्र क्या है इसकी? बारा साल बारा? लेकिन ये तो कोई शादी की उम्र नहीं है क्यों नहीं है साई? मेरी साकोरी वाली ताई की शादी भी बारा साल की उमर में हो गई थी और भी लड़की है वहाँ जिनकी शादी इस उमर में हो गई है जानता हूँ लटिका, समाज में ये चलन है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं, कि इसे सही ठहराया जा सकता है. याद है तुम लोगों को, जब तुम्हें मिश्ट्री गोली के कारखाने में काम करना पड़ा था, क्या तब तुम्हें अच्छा लगा था? नहीं साई, हम ठक जाते थे, पड़ाय भी नहीं कर पाते थे, आपने हमें कई बर चेताय भी था, बार बर सबसे काहा भी था, उस काम को करने के हमारी उम्र भी नहीं थी. हाँ साई, पर हम तब भी बच्चे थे और अब भी है. बच्चों की उम्र कच्ची होती है, इसलिए कच्ची उम्र में शादी ब्या होना ठीट नहीं है, क्योंकि उनकी उम्र इतनी नहीं होती कि वो ग्रहस्ती संभाल सके. ये तो उम्र है पढ़ने लिखने की गुड़ा तो बालिक है इसलिए कोई दिक्कत नहीं है तुम अभी गुड़िया को लिखाओ पढ़ाओ इसे काबिल बनाओ शरीर के साथ साथ मानसिक विकास भी जरूरी है गुणी और सुशिल तो ये है ही बस एक बार हर लिहाज से सयानी हो जाए एक से बढ़कर एक रिष्टे तब भी आएंगे हम समझ गए साथ मतलब अभी ये शादी नहीं होगी होगी लतिका लेकिन पहले बनभुज कर लेते हैं जब तक वो हो जाता है कब तक तुम्हारी गुड़िया पढ़ लिखके सयानी बन जाएगी खेल ही तो खेल रहे हम इसमें तो हम अपनी नियम बना सकते हैं ना बिलकुल साई इसे बीच गुड़िया पढ़ लिखकर वखिल बन जाएगी तो इन दोनों के जोड़ी बड़ा बरकी होगी कितनी आसानी से तुम बच्चे समझ गहें काश बड़े भी उतनी ही आसानी से समझ चाहें कि चलो बच्चों वनभोश कर लेते हैं आज नहीं है पंक मगर मैं किसे दिन उड़ पाऊंगी बादलों के टापूओं पे उचल उचल के जाऊंगी तेज हवाओं में बैकर मैं गीट जोर से गाऊंगी मेरे पर निकलने दो मैं दूर गगन छुआऊंगी साइब आप तो रमागन का काया ना मातोगा के छोटे भाई हाँ साइ का है साइ बाहर गए आज आएंगे थोड़ी देर में आप बैठिये ना ठीक है रूख जाता हूँ आप नगर में रहते हैं ना खास साइ से मिलने आया है या और भी कोई काम है समझ लो दोनों लेकिन प्रार्थमिता साइ से मिलना है साइ कहा है आप इन सारे खेतों के आगे दुनिया नापनी है मुझे को जो सोच से भी हो उचा ऐसा काम करना मुझे को किसी को भी हो कठनाई उसे मैं आसा कर जाओंगी मेरे पर निकलने दो मैं दूर गगन छुआओंगी को रुक्यों गई बेटे अपनी कवीता पूरी करूं धरो मत तुम्हारी कविता बहुत सुन्दर है हमें पूरे सुन्नी है है ना बच्चों हाँ सुना सबको मिलेगी जब शिक्षा तो शिक्षा का होगा सम्मान देखा जाए तो पाने को दुनिया में हैं कितना ग्यान ग्यान की बल बूते पर सपनों को सच मैं भी कर पाऊंगी मेरे पर निकलने दो मैं दूर गगन चुआऊंगी बहुत सुन्दर कविता की आखरी पंक्तियों ने ग्यान को सही माइनों में परिभाशित किया है ग्यान हमें पंक ही तो देता है कहां से सीखिए कविता मेरे सीखी नहीं लिखिए लेकिन जो भी बाते मैंने कविता में कही वो मैंने अपने गुरु से सिखिए कौन है तुम्हारी गुरु सरोजीनी नाइडू वो कौन तुमने जानते हो ने वो तो बहुत ही मशूर है कविता लिखती है समात सेविका भी है या भाशन देती है उनसे कविता लिखने की और पढ़ने की प्रेर्णा मिली है मुझे उनकी तरह पड़ लिखकर कविता लिखनी है और समात सेविका बनना है तुम कैसे अपने आप कविता बना लेती हो जब हम प्रकृती से बात करते हैं तो प्रकृती भी हमसे बात करती है और फिर कवीता अपने आप ही बन जाती है बड़ा नाम क्या है गायतरी गाहों में नहीं आई हो तो तो हाँ और सोचो तो ना मतलब मेरे आई बाबा यही रहते हैं मेरे बाबा का नाम सोपान है और उनकी यहां एक दुकान भी है मैं पहले बंबई शहर में रहती थी अपने आजी के साथ आज ही मैं आजी के साथ हमेशा के लिए यहां रहने आई हूँ फिर तो तुम इन सब से जान पहचान कर लाँ आज से ये सब तुम्हारे दोस्त है अच्छे मौके पे मिलियो हम सब यहां वनबोज और गुड़ा गुड़िया की शादी के लिए आये हैं तुम भी शामिलो जाओ ना गायत्रिताई गायत्रिताई मैं यहां हूँ दामू दामू यह तुम्हारी बेन है हाँ गायत्रिताई कहा थे तुम अब चलो आई बुला रही हैं वनबोज और गुड़ा गुड़ी के शादी के लिए मैं रुपने पाऊंगी फिर कभी अब तो रोज मुलाकात होगी मैं यही के पाऊंचाले में दाखिला भी लेने वाली हूँ चलती हूँ, मुझे जाना होगा कोई बात नहीं बेटी लेकिन एक वादा करो मुझ से अपनी कविता की कला कभी नहीं चूरोगी चाहिए जो कुछ हो जाए जी बैसे आप कौन है? साई आप लोगों ने तो कहा था कि थोड़ी देर में आ जाएंगे साई लेकिन अब तक नहीं आए रोज अब तक तो आज आते थे पता नहीं आज क्या हो साई खब क्या करके है यह तो कोई नहीं कह सकता आपको तो साई के बारे में पता हैं होगा सब पता है लेकिन आज मुझे जल्दी है काका अगर आपको एतराज नहों तो तो हमें बताइए क्या काम है आपको सायद हम आपके कुछ मदद कर पाएं हाँ का का भेट देनी है साई को असल में मैं एक नया व्यापार शुरू करने जा रहा हूं और एक बहुत बड़े आदमी ने मेरे साथ साजेदारी करने के लिए हामिवरी है थोड़ी देर बाद वो मुझे खंडबा मंदिर में मिलने वाले है शुभारम का नारियल फोड़ना है और ये पैसे देने है दो रूपे साई को अरपित करके उन्हें अपने व्यापार में शामिल करना चाहता हूं ताकि मेरे व्यापार में हमेशा साई का आशिरवाद रहे लेकिन साई अब तक आये नहीं चुकि मेरा साजेदार वक तक ज्यादा ही पका है वो उन लोगों से सक नफ़रत करता है जो वक्त के पाबन नहीं होते अगर मैं समय पर नहीं पहुँचा तो हो सकता है वो साजेदारी ही तोड़ दे फिर तो सब खतम अस इतनी सी बात काका इस पूरे स्थान पर साही की कृपा है यह साही के बैटने की जगा है और इससे पवित्र जगा कौन सी हो सकती है तो आप वो दो रुपय यहां रख दीजिये और अपनी इच्छा बोलकर बेफिकर होकर अपने साजेदार से मिलने जाएए हाँ गागा तुम कहते तो सही हो लेकिन प्रत्यक्ष देने में और रखने में फर्क है इसलिए साही कहते श्रद्धा और सबुरी मन में विश्वास रखिये काका आपकी प्राथमिक्ता इस समय आपके साजेदार से मिलके काम शुरू करनी की है इसलिए पहले जो जरूरी है वो कीजिए आप मिश्चिन्थ हो की जाएए साही तक आपके बाद जरूर पहुंच आएगे इसके सिवा मेरे पास दूसरा विकल भी तो नहीं है साही इस व्यापार में मुझे कामिया भी देना और भागीदार बनके मेरे साथ रहना साही गायतरी तो हमारी उमर की है न फिर भी वो इतनी सुन्दर कवीता कैसे लिख लेती है राम जी हर किसी को अलग-अलग उनर देता है कायतरी को ये उनर दिया है मुझे था बगवान जी ने कोई उनर है ने दिया ऐसा नहीं है चेतन हम सब के पास कोई ना कोई उनर होता है तुम्हारे पास भी एक उनर है तुम हर खेल में माहिर हो ये छोटी बात नहीं है पेला खाना बहुत स्वादिश्ट बनाती है लती का गणित में बहुत अच्छी है और रागेनी गाती बहुत अच्छा है बच्चों, हुनर तो तुम सब के पास है फिर भी तुम में और गायत्री में एक फर्क है क्या साई? उसने बच्चपन में ही अपने हुनर को समझा और उसे निखारने के लिए वो नित्य अभ्यास करती है यही अंतर है उसमें और तुम सब में मेरे विचार में तुमको भी अभ्यास से अपने हुनर को निखारना चाहिए हम वादा करते हैं साई हम अपनी प्रतिभा को तब तक निखारेंगे जब तक हम गायत्री जैसे नहीं बन जाते ये हमारे लिए मुश्किल होगा क्योंकि वो बहुत ही प्रतिभाशाली है लेकिन हम कोशिश करेंगे हाँ साई, हम भी कोशिश करेंगे रामजी भला करें बच्छों, तुम सब अपने अपने घर जाओ मुझे कहीं जाना नजाने किस मिट्टी की बनी है तेरी बेटी गायत्री कितना सिखाया उसे फिर भी सुशी लड़कियो वाला कोई गुन ठहरता नहीं उसमें अब देख उसे गज भर की हो गई है पर रप्ती भर की अकल नहीं मैं कोई दुश्मन नहीं हूँ उसकी उसका भला चाती हूँ, इसलिए समझाती हूँ पर बस अब तो मैं हार गई अब तू ही उसे समझा हो मा बच्छी है सीख जाईगी सासुबाई और अभी दो लोटी है मेरे पास इतने सालों बाद अब जाकर उसका साथ मिला है किस मत्स अब इतनी सक्ति कैसे बरतू? जी करता है, अपने हिस्से की सारी खुशियां उसे दे दू अगर देना ही है तो उसे अपने संसकार दे दे बहू आखिर कब सीखेगी? जिस सुमर में भाकरी सेखनी चाहिए वहाँ ये कविता बनाती रहती है ये नारी शक्ती उसका पढ़ना, लिखना ये सब सुनने में अच्छा लगता है हमारे समाज में आज भी उसी लड़की की इज़त होती है जो एक अच्छे गुरेने हो मैं बस इसी लिए तेरी बेटी के पीछे पड़ी देती हूँ ताकि कल को वो ससुरा जाए तो वहाँ अच्छे से निभा पाए और वहाँ तो उसे घर के काम ही मान दिलाएंगे कवीता नहीं तैसे अज जी कवीता बनाना भाकरी बनाने से मुश्किल है कंबक रुक पड़ी जुबान चलने लगी है तेरी अरे रुक तो आई मझे बचाओ अच्छा अब आई बचाओ इतने सालों के बाद आई है और फिर भी बाहर गूम रही है आई का तो ख्याल ही नहीं रहा दो पल मेरे पास ठीक से पैठी भी नहीं है तुझे पता है इन सालों में मैंने तुझे कितना याद किया पेजा का आपने ही था ना आई अपने से दूर आज जी का खयाल रखने और अब इतने सालों बाद आयू तो के थोड़ी बे आजादी नहीं मिलेगी और रही बात आपके साथ समय बिताने की तो अब तो मैं यही रहूँगी आपके साथ अब थोड़ी ना में कई जाऊँगी आपके साथ खाऊंगी, साथ सोंगी और अपने कविताय भी सुनाऊंगी यानी नाप में दम करके रखूंगी और हाँ, मुझे आपके हाथ का बेसन का पिठला वो भी तो खाना है मेरा मन पसंद है न सिर्फ खाये गई या घर के काम में भी हाथ बटाओगी कविता से पेट नहीं भरता कल को तेरी शादी होगी और तेरे पती को जब भूख लगेगी तो क्या उसे कविता सुना कर उस बेचारे का पेट भरोगी हो आज जी अब हमेशा यही बात लेकर बैठ जाती है आपको तो कोई नहीं समझा सकता और आई आपको पता है सरो जी नहीं जीने क्या का उसके बाते तू करना ही मत चाने दीजे ना सासू बाई सालों बाद बेटी घर लोटी है अब उसे थोड़ी तो मनमानी करने दीजिए लेकिन उमा ऐसे ही लाड करती रहोगी तो कब इसके जाने का समय आ जाएगा तुझे पता ही नहीं जलेगा मैं कहीं नहीं जाओंगी अगर ऐसे ही तेरे नकरे रहे तो सारी जिन्दगी यही पड़ी रहेगी अगर घर की शोबा लड़की होती है तो लड़की की शोबा उसके गुरीन ही होने से होती है लेकिन आज़ी जवाब देना बन कर और चुपचा भाकरी बनाने बैठ लेकिन आए बेटी, अभी मेरी भाकरी बनाने में मदद कर देना फिर पढ़ लेना और सुन, जितने जल्दी हाथ चलाएगी उतने ही जल्दी तुझे भाकरी के साथ बेशन का पिटला खाने को मिलेगा आई, आई कभी नहीं बूलती है तुझे खाना है ना तो चल जल्दी-जल्दी मदद कर और गायतरी, आज से रोज दिन में भाकरिया तुझी बनाना दिन में? मैं दिन में कैसे कर पाऊंगी? कल से मैं पाठशाला जाऊंगी ना जा करेगी पाठशाला जाकर? बंबई में जितना पढ़ लिया उतना काफी है अपसे तु घर पर रहकर घर के कामकाजी सीखेगी वैसे भी लड़की के असली पाठशाला उसका मायका ही होता है कोई ज़रत नहीं है विद्धा ले जाने की तु तो जानती हैं आपने आजजी को तो चानी दिना तु कितना सूचती है तेरी बाबा आज पाठशा लगए है मोरुखा दाखिला करने तो तेरा भी दाख्ला करवाएंगेगे पाचाई क्या हुआ? क्यों कोश हो तुम दोलो? क्योंकि आजजी आए ने कहा कि मैं भाकरी बाराना बहुत जल्दे सेख जाऊंगी सही सुनाया आपने मेरी आई बंबई से आई है और साथ में मेरी बेटी गाहितरी भी आई है लेकिन दाख्ला मुझे सिर्फ मेरे छोटी बेटे मोरू का करवाना है गाहितरी का नहीं मैंने तैय किया है कि दामू और मोरू पढ़ा ही करेंगे और गाहितरी के लिए मैंने कुछ और इससे भी बहतर सोच रखा है सुपान जरा हम भी तो सुने कि गाहितरी के लिए तुमने ऐसा क्या सोच रखा है जो उसका दाखिला नहीं करा रहे हो कहा न साइन मैंने उसके लिए कुछ सोच रखा है जो उसके लिए सबसे अच्छा भी है सही भी है और इसमें उसकी खुशी भी है इसलिए तो सिबंबई से यहां बुलाया है ऐसा नहीं है कि अपने आजी के साथ को खुश नहीं थी लेकिन एक पिता का मन कभी भरता है कैसा ही अब मुझे अपनी लाडली को और जादा खुशिया देनी है पर वो मुझे पता है कैसे सुनकर अच्छा लगा सोबन कि तुम्हारा मकसद सिर्फ गायतरी की खुशी है लेकिन तुम्हारी बच्ची की खुशी किसमे है वो क्या चाहती है ये भी तो एक बार सोच लो मैं अभी अभी तुम्हारी बेटी से मिलके आ रहा हूँ सच में बहुत ही होनहार है वो पढ़ना लिखना चाहती है आगे बढ़ना चाहती है उसे पढ़ने तो शिक्षा से ही उसकी आंतरिक और बाहरी प्रथिवा में निखा राएगा उसे खुला आस्मान दो सुपान जिसमें वो उची उडान भर सके साइं मैं एक गरीब आदमी हो घर में खाने वाले छे और कमाने वाला मैं अकेला गुजारा भी जैसे तैसे होता है इसमें गाहित्री की शिक्षा का खर्च आप समझने की कोशिश कीजिए जैसे मुरू का दाखला करा रहे हो वैसे गाहित्री का भी करा तो राम जी है न, देख लेंगे वो साइं, सब पढ़ाई में ही लगा दिया तो बचाओंगा क्या और रही बात मोरू की, तो वो लड़का है पढ़ना लिखना उसकी जरूरत है गाहित्री को तो वैसे भी शादी के बाद दूसरे घरी जाना है तो फढ़ लिखकर क्या करेगी? साइं, मैं आप कीजेगा, मैं आपकी इज़त करता हूँ आपने मेरा घर बचाया है, लेकिन घर चलाना तो मुझे ही है न इसलिए मुझे मेरे परिवार के फैसले खुद लेने दीजिए जरूर सुपन, फैसला तो तुम्हारा ही होगा मैं बस इतनी सलाद हूँगा कि एक पिता होने के नाते तुम्हें अपनी बेटी को बंक देने है पिंजराने अध्यापक जी, पल से दामों के साथ मोरो भी पाट साल आ जाएगा अच्छा साहीं, चलता हूँ श्रीकांत, यहां का काम हो जाए तो मुझे द्वारका माई आकर मिल लेना कुछ जरूरी काम है अभी फुर्सत नहीं हो साहीं अभी बदा सकते हैं आप नहीं, अभी नहीं तिलहाल मेरा कहीं और जाना जरूरी है आई, आपना बिल्कुल बे चिंता मत करना आपको पता है, मैं इस गाओ के बच्चों से मिल चुकी हूँ उनसे मेरी दोस्ती भी हो गई है तकल पाट्शालम में मेरी उनसे मुलाकात होगी यह सोच सोच कर मैं बहुत ही अच्छाहित हूँ रब को पता है, उन लोगोंने मुझे सराहा उन्हें मेरी कविता बहुत ही पसंद आई सबको कविता सुनाती है, तबी मुझे भी तो सुना सच चाहिए? हूँ जरूर सुनाऊंगी आई, आप कौन से मिशेपे कविता सुनेंगी? इस अलमारी पर यह सुना दे हाँ आई, सुनिया लकड़ी की है यह अलमारी, है इसमें दुनिया सारी बीते हुए कल की यादे, और आने वाले कल के सपने इसमें पराया कुछ नहीं, जो भी है, है सब अपने फीक कोने में रहते है आजजी के वो गैने, जो मेरी मान आज तक कभी नहीं पहने बाबा का बटवा भी है और मूरू की किलकारी, लकड़ी की यह अलमारी है इसमें दुनिया सारी ऐसी ही एक अलमारी मेरे मश्तिश के अंदर है, जब मैं रही अपनी मा से दूर, उन यादों का समंदर है वा बिटी, तेरी कविता तो बहुत सुन्दर है, बहुत बढ़िया लिखती है तुछ गायत्री, बाहर जा, और नीम के पत्ते लिया, गला खराब है मेरा, काढ़ा बनाऊंगी मैं ठीक है अजी उमा, ये तो ना समझे, पर तू तो सयानी है ना, तुझे तो पता है ना, कि एक अवरत की, किन-किन गुणों से कदर होती है, फिर क्यों तू उसे बढ़ावा दे रहेगे, अगर तू उसकी कविता की सराहना करेगी, तो ये घर के काम छोड़कर उसी में रमी रहेगी लेकिन सासु भाई, कविता लिखना कोई बुरी बात तो नहीं है, क्या अच्छा नहीं है, कि गायत्री में एक अतिरिक खुभी है, अतिरिक बूर है, लेकिन उमा, अगर तेरी बेटी घर के उन कामों में भी उतनी अच्छी होती ना, तो मुझे कोई परेशानी नहीं होती लेकिन इस लड़की का सारा ध्यान पढ़ाई और कविता लिखने में ही लगा रहता है, छोटी सी खोलिती अमारी बंबई में, उसमें भी जाडू लगाने में आदा प्रहर लगाती थी ये, मुझे तो इसकी चिंता में नीन नहीं आती है, ये तो मायका है, तू और मैं यह ना इसे संभाल लेंगे, लेकिन कल अगर सासुराल में, सर पर पल्लू रखकर, सर जुका कर, मुझे सिलकर काम करना पड़े, तो क्या ये निभा पाएगी, विंदगी बर इसे सासुराल वालों के ताने ना सुनने पड़े, इसे अपने घर में सम्मान मिने, इसलिए तो मैं कर रहे हूं सब, सासु बाई, कायतरी को उसके सारी जिम्यधारिया में सिखा दूंगी, लेकिन इतने सालों बाद बेटी मेरे पास आई है, कुछ दिन तो उस पर अपनी ममता लुठाने दीजिया ना, और वैसे भी, हम माओं को, अपने बेटियों का साथ कहां ज्यादा मिलता है, हाँ, ये तो है, बेटिया परायधन जो होती है, दूसरों की अमानत होती है हमारे पास, यही समझ कर हमें उन्हें वैसे ही पालना चाहिए, कभीता तो छोड़, पढ़ाई, लिखाई भी, कहा काम आईगी उसे ससुराल में बोलना आसान है, पराया दन होती है बेटियां, मेरी पहली संतान है गायतरी, मुझे पहली बार मा कहने वाली, मा का सुख देने वाली, वो पराई क्यों होगी, जब शादी होगी, तब होगी, जब तक मेरे पास है, मैं तो उसे हमेशा खुश देखना चाहूंगी कहां रह गया यह रमाकान, अगर यह जल्दी नहीं आया ना, तो मैं इसके साथ अपने साजीदारी तोड़ दूँगा माविर भाउ, यह कोई वक्त है आने का, यह क्या दशा बना रखी है रमाकान, सब ठीक है ना, सब खतम हो गया भाउ, सब खतम हो गया पर हुआ क्या है, बताओगे, इंदर पेक हैं यह क्या है क्या है? कि… यहुआ सब खतुम हो गाया बोल। मेरे पैसे लेगा बागागल.. सब खतुम हो गया !! कुछ नहीं बचरा … मेरे पैसे !!! कर दिया १ ना सच्छा ना तुने तुम्ने ना केवल बक्ष की बरबादी की, पैसा भी बरबाद कर दिया तुम्झे, और थे भ्यापार के लिए ब्याद पैसा लिया था मैंने, अब व्याद भी तुम भरना पड़ेगा, और नहीं दिया नो तुम्ने, अदालक में घची जुगा तुम्न गो! पाविर बावु, माफ करना मैंने तो अपनी सारी जमापुण जी इस वयापार के लिए लगा दी अपनी जमीन तक बेज दी मैंने अब जब मैं ही रास्ते पर आगया हूं तो वयापार कैसे करूँगा मैंने कहा था तुम से काहों किसी मंदिर में नारियल फोड़ते हैं ते कि तुमने शिर्डी की रट लगा रखी थे कि वह स्ताइए है उनका आशिरवाद मिलेगा और ये आशिरवाद मिला आशिरवाद तो मिला ही नहीं सब मेरी गल्ती है मुझे साही के लिए रुकना चाहिए था उनसे प्रत्यक्ष्य मुलाकात होती तो उनकी क्रिपा भी होती तो ये सब ना होता साही ये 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 तो वही चोर है मेरे पैसे दे मेरे पैसे दे मेरे दे बहुफ मेरे पैसे मेरे पैसे पैसे तो मिल्क्टी है मेरे दिक पेसे का गए? एए! का गए मेरे पैसे? बता मेरे पैसे का गए! बता! मुझे माफ करदो साथ आप जो भी सजा देंगे मैं भुगत लूँगा अपी बात में मांग पहले मेरे पैसे लोटा कहां से लोटा हुए पैसे? आपके पैसे तो बता हुआ बता हुआ बता हुआ बता हुआ यह जोट बोड़ रहा है मैं सच क्या रहा हुआ साहब मेरे यकीन कीजिए मैं आपके पैसे लेकर भाग रहा था तभी आपके साजेदार वहां आ गए जोट मैं चाद्मिया तुम से? आप नहीं वह दूसरे वाले राया धन मिट्टी के समान होता है यह फकीर हड रास्ते से तू कोन होता है मुझे अपदेश देने वाला मैं उस इंसान का साजेदार हूँ जिसके थैली छीन कर तुम भागया हूँ तो जहाँ उस का सु पोच यह थैली तो मेरी हुई चलत जाने से पहले एक बार उस थैली को खोल कर देखो तो सही कर देखो करना कर देखो थैग कर देखो प्रप्राइब तो कर दो कर दो मेरी सांसे रुकी की रुकी रह गई उस फकीर का चमतकार देखकर मैं बहुत बुरी तरह डर गया हूँ साहब इसलिए इसे आपको लोटाने आया हूँ अब इस मिट्टी का क्या करना है वो आप ही जाने चुछ बोल जो तो हमारा कोई चीसा साजिधार नहीं है का मकान इसे प वहाँ उगलेगा की पैसे कहा है रुकिये भाव यह मुझे दीजिये मेरे पैसे मेरे पैसे भाव पैसे पैसे यह कैसे संभा हो सकता है हमने तो अपनी हांकों से दिखा था इसमें मिट्टी थी जिस वक्त इसने उस फकीर का जिक्र किया मैं समझ गया कि यह किसके विशह में बोल रहा है मैं जानता हूं उने श्रीडी में ऐसा चमतकार सिर्फ एक ही व्यक्ति कर सकता है हमारा तीसरा साजीदार साई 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 मुझे माफ कर दीजी मैं कई दिनों से काम के तलाश में गाउं गाउं भटक रहा था लेकिन कुई काम महीं मिला हालत इतनी खराब हो गई थी कि भूख से बेचेनी होने लगी और उस बेचेनी ने मुझे अंदा कर दिया था तुम्हारी मजपुरी समझता हूं लेकिन तुम्हें भी यह समझना होगा कि हम किसी की किसमत चुरा कर भाग नहीं सकते सब को अपनी किसमत बनानी पड़ती है दूसरे के हिस्से के कामिया भी लेकर भागोगे तो तुम्हारी किसमत में मिट्टी ही आएगी दूसरे का सोना भी मिट्टी के मूल के सिवा तुम्हें कुछ नहीं दे पाएगा प्रत्यक्षन वव कर चुका हूं साइए मैं वचन देता हूं कि आज के वाद कोई चोरी नहीं करूंगा चाहे भूखा क्यों ना मरना पड़े मैं भूख लगी है ना लो जी भर के कालू एक सीख तुम्हें भी सीखनी होगी महावेर समय का पाबंध होना अच्छा गुण है लेकिन उससे भी ज्यादा जरूरी कुन है मानव था दूसरों की मजबूरी समझना दूसरों के दुखों में उनके आंसों पोचना तुम तो व्यापारी हो अगर अपने साचिदार से अपने कर्मचारियों से अपने क्राहकों से इतनी अशिष्टा से पेश आओगे तो तुम कभी उनके निष्ठा और वफादारी अर्जित नहीं कर पाओगे लेकिन अगर उनके तुक परिशानिया और श्रथा को सम्मान दोगे तो वो पूरी इमानदारी से तुम्हारे व्यापार को और सफल बनाएंगे मुझे माप कर दीजिये साई समसे भी मैं अपने वेभार के लिए माफी मांगता हूँ हम मैं अपना आचन अवस्चे ठीक करूगा साई एक सीख मैने भी सिखी है किसी को अपना गुरू या इश्वर मानो तो हमेशा उसे अपने मन की आंखों से देखो तब हम उने हमेशा अपने साथ पाएंगे जैसा तात्या ने कहा था इसे अपने पास रख लो नहीं साई यह तो मैंने आपको अरपित किया है तो वापस के से लू मेरी तरफ से व्यापार में लगा तो आखर मैं भी तो साचेदार हूँ लो महाविरभाव इस आपादापी में नारियल फोडने का मोहरत तो भीद गया अब अब तो हमें सही संगती की प्रापती हुई साई का साथ मिला है शूब मोड़ तो अब शुरू हुआ है अब हम नारियल यहीं दौर कामाई में फोड़ेंगे और यहीं नहीं अब गल्ती तो सबसे होती है लेकिन सब को एक मौका तो अवश्य मिलना चाहिए आज तुमने अपनी पहली गल्ती की इससे पहले यह गल्ती तुमारी आदद बन जाती तुम्हें अपनी इस गल्ती का एहसास होगे और तुम्हें इससे सुधार भी लिया हमें अपने व्याता में मदद के लिए लोगों की आभशक्ता तो होती रेती तुम चाहो तो हमारे साथ जूर सकते हो शुक्रिया मैं आपका विश्वास कभी तूटने नहीं दूँगा रामजी भला करें चलते साई प्रणाम साहिं रामजी भला करें आपने बुलाया था सो में आगया बताईए क्या खाने बताता हूँ चलो मेरे साथ कान जान पाए ओंसायो बाबा कितावे ये मैं रख देती हूँ अब हात मुदो लीजे मैं खाना लगा जीती हूँ बच्चों के कितावे बहुत महंगी हो गई है कहां खर्च करें कहां बचाएं समझी नहीं आता लेकिन पैसे तो जोडने ही पड़ेंगे किसली है? है कुछ खास जैसा मैं चाहता हूँ अगर वैसा ही हुआ तो हमें पैसो की जरूत पड़ेगी बाबा, इसमें तो मेरी कितावे हैं ही नहीं ये तो सिर्फ दामो और मोरो की है हाँ, उन्हीं की है तुम्हें किताबों की क्या जरूरत तुम्हारा दाखिला तो मैंने करवाया ही नहीं है कराया नहीं से मतलब? बाबा मुझे पढ़ना है बेटी, जितना जरूरी था उतना पढ़ चुकी तुम अभी तो बहुत पढ़ना बाकी है बाबा और आप कह रहे हैं कि मेरी पढ़ा हो चुकी सुबह से मैं ये सोच के खुश थी कि आप गए हैं तो मेरे लिए नेक अक्षा के किताबे लाएंगे और आप दुखिये मत हो, गाहित्री मैंने तेरी लिए कुछ और इससे भी बहुत अच्छा सोचा है हो सकता है कल ही हमें बहुत बड़ी खुशख़़ी मिले मुझे और कुछ नहीं चाहिए बाबा मुझे पढ़ना है जिद मत कर चला और खाना लगा अपने बाबा के लिए नहीं गाहित्री गाहित्री आहू कुछ हो नहीं सकता क्या गाहित्री का बड़ा मन है पढ़ने का अम तो जानती हो इतने पैसे नहीं है हमारे पास कि तीनों को पढ़ा सकें अब फिर करेगी क्या हो पढ़कर, कलेक्टर थोड़ी ना बनना है उसे आप कुछ कह रहे थे, कल खुश खबरी, ऐसे क्या होगा कल? अभी नहीं बता सकता, तुम्हें जोटी उम्मीद नहीं देने चाहता अभी, बस इतना समझ लो कि कल बहुत बड़ा दिन है हमारे लिए, बस सब ठीक से हो जाए, तुम गाहित्री की चिंता मत करो, मैं उसे अभी मना कर लाता हूँ, तुम उसके थाली लगाओ, अभी मैंने देखा नहीं कोई बाद दी बाबा गायतरी तुम मेरी अच्छी बेटी है समझदार बेटी है समझ बेटी मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि तुम तीनों को पढ़ा सको समझ से आकर पैसो किये बाबा तो मैं मस्दूरी करके पढ़ाई के लिए पैसे कि बस इससे आगे एक शब्द भी बोला बेटी से काम कराना पड़े इतने बुरे दिन नहीं आया अभी तो फिर मुझे पढ़ाई है ना बाबा कहा ना तेरी पढ़ाई हो चुकी है देख बेटी तु नहीं समझना चाहती तुम मस समझ लेकिन होगा वही जो मैं कहूंगा खुद को भूका रखे तुमेरे मन को बदल नहीं पाएगी मिठी पर लिखी कविता मिठ सकती है लेकिन जो मेरे मन में अंकित है वो कभी नहीं मिठ सकते आज नहीं है बंक मगर मैं किसी दिन उड़ पाऊंगी बादलों के टापों पे उचल उचल कर जाऊंगी लेलू बाबा ने मेरी पढ़ाई बंकरवा दिये तो मुझे भूख कैसे लग सकती है साई बस इतनी सी बाद तुमारी पढ़ाई मैं शुरू कराऊंगा बेटे फिर तो खाओगी न लेकिन आप मेरी पढ़ाई शुरू कैसे करवाएंगे साई श्रीकान बेटी ये श्रीकान जी श्रीडी के पाठ्चाला के अध्याबर लेकिन बाबा नहीं मानेंगे तुम उसकी चिंता मत करो पिटी कल सुबह मैं आऊंगा तुम्हें पाठ्चाला ले जाने के लिए तभी तुम्हारे बाबा को भी मना लोगा छट साई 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 अच्छानक मुझे बहुत जोर से भूख लगने लग गई और है अमरो बड़े स्वादेश दिख रहे है शक्रिया साई अब तुम्हार जाओ साइन आपने तो कह दिया है लेकिन सुपान को समझाना मुश्किल है क्या वो मानेगा? अल्लाह माले बता है हाई जो बात मैंने अभी तक किसी को नहीं बताई वो क्या थी? व्यक्तित्व उनका परवत से भी विशाल एक हाथ में पुस्तक तुझे हाथ में ग्रांते की मशाल लेकनी उनकी खदक सी वानी कोयल सी दिन दिन की है वो ढाल अरे वा बेटी ये तो बहुत ही महान महिला है लेकिन तुने ही ने अपनो गुरू के से बनाया कहा मिली तु इन है? बंबई में हमारी खोली के सामने एक मैदान है वाहां मैंने उन्हें पहली बार बोलते हुए सुना कितने पड़े लिखी है वो आई कविता लिखती है लेखी का है समात सेवी का है उन्होंने देश के लिए अपने जिंदगी लगा दिया आई आई उन्हें की जैसे बनना है मुझे तेरा फैसला बिल्कुल सही है बेटा बस तुका ली जा और बात करके आ मैं प्रार्थना करूँगी कि सब कुशल मंगल हो लेकिन आई गायतरी बहुत जिद्धी है क्या आपको लगता है क्यों मानेगी अगर उन लोगों के सामने उसने कुछ ऐसा वैसा कह दिया तो बेटा वै किस दिन के लिए हूँ बस कल सब सही हो जाए गायतरी को हम मनाएंगे सिखाएंगे फिर देखना दो दिल में ही इसके पढ़ने लिखने का भुद्ध सर से उतर जाएगा बगवान कर सब ठीक कर देना नहीं आई बाबा जरूर मानेंगे अर्ट साही आयते उन्होंने मुझसे कहा कि वो कल सुबह आकर बाबा को मनाएंगे और मुझे पाट्शाला लेकर जाएंगे अब सुबस कल का इंतजार है आई, साही को बाएंगे अभी पाट्शाला का समय कहा हुआ है लेकिन साही को बाबा से बात भी तो करनी है ना आई तेरे बाबा है कहां घर में तो साही आके उनसे बात करे आई, बाबा का गए उमा, आज शीरा बना न शीरा, आज कोई खास बात है क्या? ये तो सो पानी आकर बताएगा बस इतना समझ ले, गायतरी के लिए बड़ी खबर है बड़ी खबर? मेरे लिए हो सकता है कि साही ने बाबा से बात कर लियो और बाबा मान गए हो इसी लिए वो घर में नहीं है अबी शायद मेरा दाखिला कराने गए हो बाबा आप कितने अच्छे आपने मुझे बहुत ही खुश कर दिया अब से मैं आपकी सारी बाते मानूगी और घर के काम भी सिखूंगी क्या आई आपने इसे बता दिया कि मैंने इसके शादी ताय कर दी तो क्या बात बक्की हो गई हाँ पक्की हो गई तो अग्वान ने मेरी सुन ली अग्वान तेरा लहात लग शुक्रिया नमस्ते है हाँ मैं श्रीकांत श्रीडी की पाठशाला का अध्यापक हूँ अब अपकेली आये साही का है साही नहीं भजाय मुझे इनने साथ लेकर ये जोशी साहिब है सेक्षन मंडल के उछ पदस्त अधिकारी सुपां इन्हें बात करनी है तुमसे कहिए मैं आपके क्या सेवा कर सकता हूँ सुपां जी इस गाउं के मद्यवर्ती पाठशाला के मुख्य अध्यापक शुरी कान जी ने आपकी बेटी की प्रतिभा के बारे में मुझसे बात की इतनी चोटी उम्र में इतनी प्रतिभा सच में पाबिले तारीफ है गायतरी की होश्यारी और काबलियत दोनों सरहनी है इसलिए शिक्षर मंडन ले अगले पाँच साल तक आपकी बेटी को छातर उर्ती देने का फैसला किया है यानि अगले पाँच साल तक आपकी बेटी की पढ़ाई पर आपको एक पैसा भी खर्च नहीं करना पड़ेगा और यदि इन पाँच सालों में आपकी बेटी अच्छे परेनाम देती है और उसके बाद भी वो आगे पढ़ाई जारी रखना चाहती है तो इसके लिए भी हम आपको आर्थिक मदद देंगे मेरी बेटी के लिए जो आप करना चाहते हैं उसके लिए धन्यवाद किन्तु ये प्रस्ताव में स्विकार नहीं कर सकता क्योंकि आज ही मैंने अपनी बेटी की शादी तैकी इसलिए अब वो पढ़ नहीं पाएगी लेकिन सोपान अब ये बारा साल की और ये पढ़ना चाहती और साहीं भी चाहते हैं कि गायतरी अपने आगे की पढ़ाही करें इसलिए उन्हें ने मुझे जोशी जी के पास पहज़ा और तुम जानते हो सोपान साहीं हमेशा वही करते हैं जो हम सब के लिए सबसे अच्छा हो उनकी इच्छा के खिलाफ मच जाओ आई किये और आपकी बहुत इज़त करता हूँ इन तो मेरा फैसला अटल है गायतरी की शादी होकर रहेगी पिता हूं इसका सब कुछ देख परक कर ही रिष्टा तै किया है जिस घर में इसका रिष्टा तै हुआ है वो घर भहुत अच्छा है वोपर गाउं के राउजी के बेटे सुभाष के साथ रिष्टा तै हुआ है राउजी बहुत प्रतिष्ट आद्मी है पुड़ी जमीन जाइदाद्मी है बहुत अमीर नहीं है लेकिन कोई कमी भी नहीं है सुक्स से रहीगे वहां और माईके से जादा दूर भी नहीं जा रहे हैं आप साहीं से कह दीजेगा मैंने सब देख लिया है वो लोग किसी काम से साकुरी धरमशाला में रुके दियों अभी अभी उनसे मिलकर ही आ रहा हूँ कल वो लोग यहां गाहित्री को देखने भी आ रहे नहीं बाबा मुझे आगे पढ़ना है उस ही मेरी खुशी है मेरी शादी मत कराईए बाबा आपकी समस्य यही थी ना कि आप तीन बच्चों की पढ़ाई का खर्च नहीं उटा सकते थे तो अब तो उसके भी विवस्ता हो गए ना मुझे पढ़ाने के लिए पैसे नहीं लगेंगे ना बाबा तुम मुझे पढ़ने दीजिये ना बाबा तेरा बाप हुमै आप तुझे यह बताने की जरूरत नहीं है कि मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं अभी जिन्दा हूँ मैं ये सब मैं तै करूँगा मैं चलता हूं सुपान अभी इस वक्त तुम किसी की सुनने समझनी की स्थिती में नहीं हो लेकिन इतना समझ लो तुम्हारे इस वैसले से साई को तक्लीफ होगी निराश होंगे वो हमारे समाज की यही रीत है यही परमपरा है और हम साई की तरह बैरागी नहीं है हमें अपने समाज के इसाफ से ही चलना पड़ेगा चलिए साई पर एदबार था मुझे कि वो मेरे बाबा को समझाने आएंगे लेकिन नहीं आए वो दामो तो कहता था कि साई सब की मदद करते फिर मेरी मदद क्यों नहीं की उन्होंने अब इसमें इतना रोने दोने वाली कौनसी बात है तुम्हारे उम्र की लड़कियां तो शाधी की बास सुनकर फुली नहीं समाती तुम्हारे शाधी होगी ना तुम्हें धेलो गहने में लेंगे नए नए कपड़े में लेंगे गहने कपड़े मुझे कुछ नहीं चाहिए बाबा मुझे तो बस पढ़ना नहीं करनी मुझे कोई शाधी आप क्यों नहीं समझते हैं मेरे बात आप मुझे प्यार नहीं करते यार करता हूँ तभी तो इस सब कर रहा हूँ बेटी बड़ो का फर्ज होता है कि अपने बच्चों के हित में सारे फैसले लें मैं भी वही कर रहा हूँ मैं जानता हूँ कि तुम अभी मेरे इस फैसले के पीछे छिपे अपने सुनहरे बभुष्य को नहीं देख पा रही हो अभी तुम्हें मेरा फैसला गलत लग रहा है तुम देखना जब तुम अपने होने वाले पती को देखोगी शगुन में मिले धेरो तोफे देखोगी अपने ससराल का संदर घर देखोगी और जब शादी के विदी विदान शुरू होंगे तो तुम खुद अपनी राय बदल लोगी और जब ससराल में तुम्हारा मन लग जाएगा तब तुम मुझे धन्यवाद का होगी बेटी अच्छा रिस्ता असानी से नहीं मिलता इसलिए जब मिला है उसे ठुकराना नहीं चाहिए लेकिन बाबा बाबा हूँ मैं तुम्हारा दुश्मन नहीं तुम्हारी ये पढ़ने लिखने की जिर बचपना है तुम्हारा और तुम्हारी बच्पने के कारण में तुम्हारी आगे की जिन्दगी खराब नहीं कर सकता थोड़ी दिन और पाट साला चली भी जाओगी तो क्या हो जाएगा आखिर बाद में भी तो शादी करनी ही है ना बापा एसे तो हर बात की बस अब इस विशाय पर और कोई बात नहीं होगी तुम्हारी शादी होगी और इस सच्चाई को तुम जितना जल्दी स्विकार कर लो तुम्हारे लिए उतना ही आसान होगा ओमा समझाओ उसे क्या समझाओ बेटी का रिष्टा पक्का कर दिया और इसके मा को बताना भी ज़रूरी नहीं समझाओ सोचा था बताओ लेकिन मुझे पता है कि तुम बहुत महत्व कांशी हो अपनी बेटी को लेकर अगर बताता तो तुम्हारी उमीदें बढ़ जाती और फिर अगर बात नहीं बनती तुखी होती तुम इसलिए सोचा कि बात आगे बढ़े तुही बताओ आई को भी बिती रात ही बताया फिर थोड़ो इन सब बातों को ध्यान से सुनो कल लड़के वाले आ रहे हैं अच्छे से तयार करना हमारी बेटी को और समझा भी देना उसको तौड़त रिखे लेकिन इतनी भी क्या जल्दी है अभी आभी तो बेटी आई है हमारे पास देखा तडब उठीना मा की ममता बेटी के विच्छो की कलपना भर से ही मा सेहर उठी ऐसा नहीं है कि पता निर्मो ही होता है लेकिन बेटी के बाप को अपनी पेड़ा छुपा कर होटो पे मुस्कान लिए अपना फर्ज निभाना पड़ता है जमाने का यही दस्तूर है उसे ही आगे बढ़ा रहा हूं तुम मा हो ना इसलिए भूल गई याद करो जब तुम्हारी शादी हुई थी तो तुम भी गायत्री की उमर जितनी ही थी तो तुम्हारे साथ क्या बुरा हुआ सब अच्छा ही हुआ ना काईत्री के सान्ध भी सब अच्छा ही होगा अब अंदर जाओ और समझाओ से मुझे बाजार जाके कल की ता यारी करनी है सच कहा तमाने से दस्तुर चला रहा है बेटी के जीवन से जुड़े फैसलों में शामिल होने का हक मा को तब भी नहीं था और आज में नहीं है आई आप कुछ कीजिये ना मुझे भी शादी नहीं करनी है अब कैसे भी करके शादी को रोप दीजाए समाज की कुरूतियों के कारण ऐसे होनार बच्चों का भविश्य अंतकार में देखकर मेरा तो कलेजा मुझा आता है अंदेशा था मुझे कि वो राजी नहीं होगा लेकिन ये नहीं पता था कि इसके पीछे की वज़ा शादी होगी कैसे वो इतनी चोटी बच्ची की शादी तैय कर सकता है नहीं, ऐसा नहीं हो सकता कुछ तो करना होगा जनोनी को होने सो रोगना होगा तोपान का रविया देखकर मुझे तो नहीं लगता कि वो मानेगा लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि साही कोई ना कोई हल जरू निकालेंगे चलकर पूर ये बात साही को बताते हैं हाँ आये साही ध्यान में और उन्होंने कहा है कि कोई व्यवधान नडाने अब तो चाकर भी साही को कुछ नहीं बता सकते हैं अगर इनके कानों में बात चली जाती तो ये शीगरी को ये उपाई बताते हैं ये की ही हैं जो कुछ कर सकते हैं साही ध्यान में हैं लेकिन बे खबर नहीं इस अवस्था में ये अपने भक्तों के और करीब होते हैं और करीब से जानते हैं उन्हें इस अंसार में इनसे कुछ छुपता नहीं और नहीं इन्हें कुछ बताने की ज़रूरत हैं मुझे यकीन है गाहितरी की समस्या भी इन तक जरूर पहुच रहे हैं साई पहुच अगए साई साई ँष साई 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 इस बता ओ साई साय हुआ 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 है अब तब में इंचे खेलती हुआ है खेल में चिक्रियस्ते भी कर लेती हुआ है शायद बाबा ने इसी बात को कंभीरता से ले लिया अब लगा कि हुआ है हुआ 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 है बापा को संजाओ ना अभी तो बड़े बरता मेरे हाथ में खिक्शा आते तक नहीं है पाने से बरा हुआ मता लेकर जार कदर भी नहीं चल पाती है करियास्ती का पूछ कैसे उठा पाऊंगी? आई, भूख लगी है, खाना दो ना? ताई ने अंदर क्यों रख रही है? ताई की शादी तैह हो गई है न, अभी इन सब से नहीं खेलेंगी, ना ही पाटशाला जाएंगी और ना ही कमिता सुनाएंगी अच्छा, तो फिर ताई क्या करेंगी? घर के काम और क्या? शादी के बाद भाकरिया बनाएंगी, घर सजाएंगी, लड़की वाली सारे काम करें गिताई खेलना खुदना पड़ाई लिखाई तो हम लड़कों के लिए बनाया हैं, आज ही कहती है लड़के ये सब काम के लिए नहीं बननी, बत! वो बाद करेंगी बरामेंगी मारोगी नाला एक लड़की, अब तो सुदर्जा अपने गुस्से पे काबू करना सीख ले अब शादी होनी है तेरी, अपने दिमाग को शान्त रखना सीख ले अची वरना, ससुराल में हमारी नाप कटवाएगी सासु भाई, यह क्या सेली यहाँ? बातों से समझाने का समय गया आप अमा, कल इसे लड़के वाले देखने आ रहे है इसे सक्ती से ही सिखाना होगा नहीं सिखना मुझे कुछ खबरदार जो बाहर कदम रखा तो आज से तेरा बाहर घुमना फिरना बन आदत डाल ले देहलीज के अंदर अपने पैरों को रखने की रहने देख तामूवर मोरू के लिए खाना लगा दे आज साइ तासुभाई वो तब से रो रही है दो दिन की मेमान है वो क्या ऐसे में उसे डाटना पट करना अच्छा लगता है पर तू ही सोच अगर ऐसे ही इसके तेवर रहे सासुराल में तो सासुर की ताने सुनेगी इससे तो बहतर है यही हम उसे सक्ती से थोड़ा बदल दे पर सासुभाई शादी तो खुशी का मौका होना चाहिए ने सब के लिए अगर जिसकी शादी है वही इतनी दुखी हो इतनी सक्ती भरत नहीं पड़े तो क्या यह सही है क्या करे बभू उमर के जिस मड़ाओ में अभी वह है उसमें बच्चों को कुछ भी समझाना बहुत मुश्किल होता है गायत्री को जब देखती हूँ तो ऐसा लगता है आईने में मैं अपने आपको देख रही हूँ इतनी होश्यार और मोफट नहीं थी में लेकिन जब पहली बार अपनी शादी के बारे में सुना तो अपना घर छोड़े के कलपना से इल गई थी में मेरे घरवालों को बनाने की बहुत कोशिश के पर कुछ नहीं हुआ तब मुझे ऐसास हुआ कि हम आवरोत के पीछे कोई खड़ा नहीं होगा जो होना है होके रहेगा मैं अपनी बच्ची के पीछे खड़ी रहना चाती हूँ शायद साधा कुछ ना कर पाऊँ लेकिन एक कोशिश तो करना चाहते हूँ वह जामन खाकर मज़ा आगया था संता जी वो देखी संता जी ये फिकार इतने मिठा हे लेकर का जा रहा है हूँ चलिए देखते है चलिए चलो वीवा अरे सुपान वीवा मेरी बेटी की शाधिताय हो रही है सबसे पहले नियोता तो मेरे ने आया हूँ लेकिन सबसे पहले ने अता तो साही को देना चाहिए ना सुपान पता नहीं भीवा साही मेरे नियोते को सुइकार करेंगे भी या नहीं अइसा क्यूं कह रहे हो तुम देखो सुपान साही अगर कह रहे है तो तुम्हें उनकी बात मान लेनी चाहिए क्योंकि साही तो हमेश तुम्हें शूर मत हो जाना मुझे अपने फैसले लेने दो चलो चन्दू को नहोता देकर आते अगर जी विटी सुपान की वह उसे पढ़ाए यह उसे ब्याए इस फकीर को उससे क्या पता नहीं यह फकीर हर किसी के अबामने में टांग क्यों वड़ाता है बिल्कुल अपने सरकार की तरह एक बात पता जी तो यह ख़बर सरकार को बताने लाइक है बिल्कुल है ऐसे ही ख़बर चाहिए होती है मुझे अरियो समझ नहीं आया सरकार आपका इस तरह से खुश हो ना उस सुपान ने तो आप पर भ्रस्टाचार का रोप लगाया था ना क्यों पता जी उसके बाद भी आप उसके पक्ष में खड़े रहेंगे क्यों सरकार मुर्खो सुपान तो बस मोहरा है अगर वो फकेर चाहता है कि सुपान की पुत्री पढ़े तो वो इसके लिए साम दाम दंड भेड सब का सहारा लेगा हट धर्मी है वो अडंगा डालेगा पुत्रे की विवाह में और जहां तक मैं उसे चानता हूँ इस विवाह को रोकने के लिए वो इसे सामाजिक सुधार के रूप में प्रचारित करने का प्रयास करेगा सदियों से चलिया रही परंपरा को वो चुनोति देगा अगर वो चुनोति देगा तो मैं भी चुनोति दोंगा इस बार सामाजिक संस्था का ऐसा वार करोंगा उस पर बरसों से अरजित की हुई प्रतिश्था को मैं मिट्टी में मिला दूंगा द्रिश्टी बनाय रखो फकेर पे और सुपान पे पल-पल की सूचना मुझे मिलती रहनी चाहिए सही समय आने पर मैं अपना वार करूंगा हरियो क्लोंगा सुपात बस बस्चना माड़का क्लोंगा क्लोंगा साइ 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 जोईनी, बहुत सारी तयारया करनी है अपने सुभाद की शादी बाड़े धुमधाम से करेंगे रसमचाय जो भी हो, कोई कोर कसर नहीं छोड़ेंगे प्रसाद ले लो भाव प्रसाद? हाँ पास के मंदिर का ही लीजी यह क्या? यह चावल तो कच्चे है हाँ शाहे थोड़े कच्चे रह गए मगर प्रसाद तो प्रशाद होता है आप ने मुझे इतना सुना दिया कच्चे उमर में बचों की शादी बाड़ने निकले हैं उसका क्या इन कच्चे चावुलों को खाने से जादा से जादा कुछ दिन दिक्कत हो अगर कच्ची उम्र की शादी बच्छों का भविष्य उजार सकती है है अब चावल के बारे में इतना सोच रहे हैं अपने बच्चों के बारे में बोड़ा सा सोच लीजे ना कि यह क्या बत्तमीजी ए अब गोते कोने हमें नसियत देने वाले समझ लीजे मैं बच्चो का मन जो आपसे बिंती कर रहा है कि हमारी बात सुन लीजे पिता होने के नाते हमारी जिंदगी के सारे निरने आप ही लेते हैं और हमें उससे कोई आपती नहीं है क्योंकि आपका हक है वो शादी का निरने जिनने शादी करनी है उन्हें ही लेना चाहिए क्योंकि शादी जिंदगी में बस एक ही बार होती है इंसान के जिंदगी का सबसे बड़ा और सबसे एहम फैसला है ही इसी फेसले से हमारा भविष्यत्या होगा हमें उस उमर तक तो पहुचने दीजिए जहां भविष्यत्याय करने में हमारी भी भागीतारी हो किया बकवास है यह निकलो यह निकलो यह जाता हूं पर जाते जाते एक बार फिर कहूंगा मेरी नहीं तो अपने बच्चों के मन की सुने मान न मान मैं तेरा महमान देगा रोनी ऐसे शुब दिन पर वो अजनभी होकर ऐसी महनुष बाते सुना कर चला गया ठाकन वो असर यह कि उसे यह सब कैसे पता आहो क्यों दूसरों के बात पर ध्यान देते छोड़िये ना सुनता कौन है बच्चों की कहते है सब बच्चियों लेकिन जब बच्ची हूँ मैं बच्चों का विबा फिर कैसे हो जो अपने को कहते है सयाने उनको आए वो यह समझाने बच्चे बने कल का भविश्य उनका विकास कुछ ऐसे हो कुछ देखो बेटि, तुम हारे लिए नहीं नवारी लेकिर आयाओं एक बार देख तो ले साडी को कब तक यूँ यह उदास रहेगी मैं खुश कैसे हो सकती हूँ बाबा और आप खुश कैसे हो सकते हैं कुछ समय पहले तक मुझे जरा से भी खरोच आती थी तो आप सेम जाते थे अब ऐसा क्या बदल गया बाबा जो आपको मेरी तकलिफ दिखाई नहीं देरी यह पिर आप देखना ही नहीं चाहते मैं आज भी तुम्हारा वही बाबा हूँ बेटी तुम्हें विदा कर देने के नाम से काप उठता हूँ मैं लेकिन एक माता-पिता ही अपने बच्चे को खुद से अलग करने का साहस कर सकते हैं क्योंकि वो जानते हैं ऐसा करना ही उनके संताम की भविष्य के लिए अच्छा होगा मैं मुझे पता है तुम्हारे लिए भी यही अच्छा है क्योंकि मैं तुम्हारे भविष्य की वो जिन्दगी देख रहा हूँ जो तुम नहीं देख रही आज भले मैं तुम्हारे दोश का धनी बनूँ लेकिन कल इसी चीज के लिए तुम मुझे दुआ दोगी चल अब सोजाओ रेगे कल तुम्हें जल्दी उठना है कर दोगी चीज के लिए दुम्हें जल्दी उठना है आज नहीं है पंक मगल मैं किसी दिन उड़ पाऊंगी बादलो के टापूओ पे उचल उचल के जाऊंगी तेज हवाओ में बहकर मैं गीच जोर से गाऊंगी मेरे पर निकलने दो मैं दूर गगन छू आऊंगी मेरे पाऊंगी पर निकलने पाऊंगी तेज के लिए प्रिए नादलो के लिए दुम्हें मेरे प्रिए प्रभी अजिए यज़ आऊंगी भी जातलो के लिए जोर से लिए एक लिए बादलों कर दो कर दो साई मैं जानती हूँ कि आई के बाद केवल एक आप ही है जो मुझे मेरी इच्छा को समझते है मेरी आई कमजोर है वो कुछ नहीं कर सकती लेकिन आप आप तो सब कुछ कर सकते हैं न साई मन की आँकों से दीखती हूँ तो आप में भगवान नजर आते है मुझे पर ऐसे क्या गलती हूए मुझ से साई जो वादा करके भी आप सुबह नहीं आए और अब तब तो अध्या पक्ची ने आपको सब बता भी दिया होगा उसके बाद भी आप मुझ से मिलने नहीं आए कहां चले गए हैं आप साई मेरी मदद कीजिए जल्दी का रूमा सोपान लड़के अवालों को लेकर आता ही होगा हे देवा इसी दिन से डरती थी में दुनिया भर की चीजे आती है इस लड़की को लेकिन नववारी पहननी की समझ नहीं आई इसे उमा से मदद लेनी की जरुथी क्यों पढ़ी तुझे नववारी पहनने में खुद क्यों नहीं पहन पाई कि नहीं पैंनिगी मुझे तो क्या पुराने कपड़ों में जाएगी लड़के वालों के सामने नहीं जाना है मुझे किसी के सामने नहीं करनी है मुझे ये सादी बास लड़की बहुत देर से तेरी ये नकरे बरदाश कर रही हूं लेकिन अब और एक शब भी बोला, तो मार खाएगी, तुझे क्या लगता है, हम सुब बेवकूप है ना, जो समाज के रितियों और परमपराओं के हिसाब से चलते आए, तू एक बात गाठ बांद ले, तू सरोजिनी नाइडू नहीं है, जो समाज के रिवास को बदल दे, हम जैसी अवरते नियमों का पालन करती है, नियम बनाती नहीं, कभी कुछ नहीं बदलता हमारे लिए, इसलिए बारा साल की उम्रह में जो मेरे साथ हुआ, तेरे आई के साथ हुआ, तेरे साथ भी वही होगा, यही हम जैसी अवरतों की किस्मत है, एक तरफ तो सासो भाई, कायत्री के शादी के पक्ष में है, लेकिन दुसरी तरफ, उनके शब्दों में, उनकी आखों में, कभी बेबसी, कभी दर्ग, तो कभी गुस्सा क्यों चलगता है, लेकिन ये किस ने तै किया, कि एक लड़की की शादी बारह साल की उमर में करना सही है, बिक्षा दे माई, जरूर साही होंगे,